Hello everyone, welcome to COACHIFY. आज के सेशन में हम लोग हमारे SUPERCOMPUTER MCQ SERIES का Part 7 डिस्कस करने वाले। ये सीरीज़ हमने specially IBPS RRB PO CLERK MAINS और RBI ASSISTANT MAINS के एग्जामिनेशन को ध्यान में रखते हुए बनाई है। Computer Awareness के ऊपर काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हम लोग इस सेशन में डिस्कस करने वाले हैं। तो चलिए इस सेशन को शुरू करते हैं विदाउट एनी फर्दर ड्यू। देखिए, प्रीवियस सेशन में मैंने आपको एक क्वेश्चन पूछा था। क्वेश्चन क्या था? What is the full form of CMOS? CMOS का फुल फॉर्म क्या है? कॉम्प्लीमेंट्री मेटल ऑक्साइड सेमीकंडक्टर। ध्यान में रखिएगा, complementary metal oxide semiconductor. Okay, इसका फुल फॉर्म है और ये ध्यान में रखिएगा इस टाइप के फुल फॉर्म्स भी आपको एग्जामिनेशन में पूछे जाते हैं। तो चलिए हम लोग सेशन को शुरू करते हैं। But before that I would like to tell you that कि हमने इसके पहले भी ऑलरेडी छः सेशंस अपलोड कर दिए हमारे चैनल पे। ठीक है, आप यहाँ पे देख सकते हो स्क्रीनशॉट डेलिबरेटली हमने काफ़ी इंपॉर्टेंट और टू द पॉइंट और मॉडरेट लेवल के क्वेश्चंस हमने इसमें डिस्कस किए जो आपको Computer Awareness के एग्जामिनेशन में पूछे जा सकते हैं। और आपको ये सेशन आपके हर एक कॉम्पिटेटिव एग्जामिनेशन में काम में आएगा जहाँ पर आपको जहाँ पे आपको Computer Awareness के क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। जनरली हमने इजी क्वेश्चंस इसमें कवर अप नहीं किए, जिस टाइप के जिस लेवल की कॉम्पिटिशन्स आजकल चल रही है उसके अकॉर्डिंग ही हमने इस टाइप के जो क्वेश्चंस बनाए जाते हैं मॉडरेट टू हाई लेवल के क्वेश्चंस, उसमें उस टाइप के क्वेश्चंस हमने इस सेशंस में डिस्कस किए। अगर आपने ये सेशंस नहीं देखे होंगे तो यहाँ पे आई बटन पे आपको एक प्लेलिस्ट प्रोवाइड करा दूंगा, आप इसको जाके देखिएगा। काफ़ी इंपॉर्टेंट और कंसेप्चुअल वीडियोज़ ही आपको सामने मैं प्रेजेंट कर रहा हूँ। ओके, तो हम लोग चलिए सेशन को शुरू करते हैं। देखिए, मेंस एग्जामिनेशन का पैटर्न हम लोग डिस्कस करते हैं, जिसमें आपको ध्यान में रखेगा कि ये मेंस एग्जामिनेशन पैटर्न किसका है, ये IBPS RRB PO CLERK MAINS 2020 के फाइनल एग्जामिनेशन का है। तो आप ये आप देख सकते हो, नोटिस कर सकते हो, आपके आपको 40 क्वेश्चंस 20 मार्क्स के लिए पूछे जाते हैं, बट ये 20 मार्क्स आपको डेफिनेटली सिलेक्शन दिला सकते हैं। और आप इस सेशंस को अगर आप फॉलो अप करोगे तो आपको 40 ऑन 40 लेने से कोई नहीं रोक सकता। तो ध्यान में रखिएगा, काफ़ी इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है आपके सिलेक्शन के लिए, 20 marks plays a huge role. Okay, तो हम लोग उसी को ध्यान में रखते हुए इस सेशंस में क्वेश्चंस डिस्कस करने वाले हैं। तो चलिए हम लोग देखते हैं हमारा पहला क्वेश्चन। सबसे फर्स्ट क्वेश्चन क्या है, in a Word, MS Word, Microsoft Office Word, when you indent a paragraph you dash. अगर आप पैराग्राफ को इंडेंट करते हो तो उसका मतलब आप क्या करते हो, उसका मतलब आप करते हो कि आपको जो टेक्स्ट है आपके मार्जिन के रिस्पेक्टिव में, मार्जिन जो होती है आपकी उसके रिस्पेक्टिवली आप उसको सब्सटीट्यूट करते हो, उसको आप लिखते हो। ठीक है, जैसे कि आपको यहाँ पे इमेज भी दिखा देता हूँ, ये हो गया हमारा राइट इंडेंट। ठीक है, इस तरीके से आप यहाँ पे एरो से समझ में आ रहा होगा कि फर्स्ट लाइन इंडेंट कहाँ से हमारी लाइन शुरू हो रही है। और हमारे जो बटन्स रहती है यहाँ पे, अगर आपने एम एस वर्ड खोला होगा तो यहाँ पे आप देख सकते हो कि इस तरीके से इंडेंट इंक्रीज करने के लिए और डिक्रीज करने के लिए आपको बटन्स रहते हैं, सो that आपकी जो लाइन और या फिर पैराग्राफ है आप कहाँ से शुरुआत कर सकते हो लिखना, ये आपको ये इंडेंट बताता है। ठीक है, उसी का इसलिए इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा option A. That means in a Microsoft Office Word when you indent a paragraph you actually push the text with respect to the margin. आप ये जो मार्जिन है उसके रिस्पेक्टिवली आप उसका जो टेक्स्ट है आप उसको पुश अप करते हो या फिर आप इसको डिक्रीज करते हो, सो that आपका पर्टिकुलर टेक्स्ट आपको कहाँ से शुरू होना चाहिए ये आप यहाँ से डिसाइड करते हो। ओके, आपको ये क्वेश्चन समझ में आएगा ऐसी मैं आशा करता हूँ। देखते हैं हम लोग हमारा next question, which of the following scrambles a message by applying a secret code.
Scrambles a message that means एक पर्टिकुलर हमारे पास कोड है, जैसे हमने किसी का नाम लिख लिया, ठीक है, जैसे हमने लिख लिया अमर, इसको हमको एक पर्टिकुलर कोड में स्क्रैम्बल करना है फिर कन्वर्ट करना है, उसको हम लोग क्या करते हैं, इनक्रिप्शन करके कहते हैं, ठीक है। ऑप्शन ए इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। इनक्रिप्शन करना मतलब डेटा, एक पर्टिकुलर डेटा को हमने दूसरे कोड में कन्वर्ट कर लिया। जैसे आप यहाँ पे देख सकते हो डिजिट्स में एक मल्टीपल डिजिट्स है यहाँ पे, दैट मीन्स आपका जो ओरिजिनल कोड है, जैसे Amar is going to to college, ठीक है, आपने इसको A B Q R Z alpha numeric या फिर कोई भी इसमें आपको कन्वर्ट कर दिया, दैट मीन्स आपने डेटा को इनक्रिप्ट किया। ये आपके सिक्योरिटी को सिक्योरिटी को प्रोटेक्ट करने के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है इनक्रिप्टेड डेटा। दैट मीन्स आपके जो डेबिट कार्ड, क्रेडिट कार्ड्स रहते हैं, आपके जो एसेंशियल पासवर्ड्स रहते हैं, काफ़ी जो प्राइवेट आपकी चीज़ें रहती है उसमें आपको इनक्रिप्शन किया जाता है। दैट मीन्स आप उस डेटा को प्रोटेक्ट कर रहे हो। उसी का मतलब क्या होता है कि आप एक पर्टिकुलर डेटा को, कंटेंट को, मैसेजेस को आपको इनक्रिप्ट कर रहे हैं कोई दूसरे कोड में, सो दैट उसका मिसयूज़ ना हो सके और उसको कोई भी कोई भी डिक्रिप्ट नहीं कर पाए। उसको डिक्रिप्ट करने के लिए भी, इनक्रिप्शन को डिक्रिप्ट करने के लिए, दैट मीन्स डेटा को फिर से रीड करने के लिए, इनक्रिप्टेड डेटा जो होता है उसको डिक्रिप्ट करने के लिए आपको एक पर्टिकुलर कोड की पासवर्ड्स की ज़रूरत रहती है या फिर पर्टिकुलर एक कमांड की ज़रूरत रहती है, ठीक है। तो इसका करेक्ट आंसर था ऑप्शन ए। आई होप आपको ये समझ में आएगा what is encryption and what is decryption. Okay, देखते हैं हमारा next question, which is question number three. Which of the following extension is used for executable file. आपने आपकी कंप्यूटर में जनरली विंडोज़ में हम हमने देखा होगा कि आपको एक एग्जीक्यूटेबल फाइल है, जैसे अगर एम एस पेंट ओपन करते हो या फिर आप एक पर्टिकुलर एप्लीकेशन ओपन करते हो तो उसका जो एक्सटेंशन रहता है, दैट मीन्स आपका जो एक फाइल है उसके जो लास्ट नेम है, दैट मीन्स वो एक्सटेंशन है, वो वो दर्शाता है हमें कि वो किस तरीके का प्रोग्राम है, ठीक है। वो हम लोग कौन सा एक्सटेंशन यूज़ करते हैं, एग्जीक्यूटेबल फाइल। दैट मीन्स जो हमारा प्रोग्राम है उसको हम लोग एग्जीक्यूट करने के लिए जो हम फाइल यूज़ करते हैं उसका एक्सटेंशन क्या है, ठीक है। तो उसका एक्सटेंशन होता है डॉट ई एक्स सी, ध्यान में रखिएगा, इंपॉर्टेंट है, ठीक है। अगर आपको एक एम एस पेंट के फोल्डर में अगर आप जाते हो, ठीक है, आप लाइब्रेरी में जाते हो, वैसे तो आपका ये डेस्कटॉप पे रहता है, बट अगर आप इसका एक्सटेंशन देखोगे तो डॉट ई एक्स सी यहाँ पे रहता है। दैट मीन्स ये क्या हमें दर्शाता है कि it is a executable file, ये हमारी एग्जीक्यूटेबल फाइल है। ओके, तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी। और साथ साथ मैं आपको बता दूं ये जो बाकी के रिमेनिंग एक्सटेंशन है, एक्सएमएल दैट मीन्स ये एक्सएमएल फाइल का है, बिन दैट मीन्स बाइनरी फाइल है, डॉट ई एक्स सी जो एग्जीक्यूटेबल फाइल अभी हमने देखा था, और डॉट डी ए टी है तो it is a data file. ये भी चीज़ आपको ध्यान में रखनी है। ओके, तो अब आपको यहाँ तक समझ में आएगा। बढ़ते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर, which is question number four. EPROM. Okay, EPROM can be programmed by which of the following ways. ठीक है, सबसे पहले तो आपको ये ध्यान में रखना होगा कि ईप्रॉम का ईप्रॉम का फुल फॉर्म क्या होता है। ईप्रॉम का फुल फॉर्म क्या है, erasable programmable read only memory.
That means इस रोम को, आपको तो पता है कि रोम को हम लोग रीड ओनली मेमोरी को इरेज नहीं कर सकते, बट ई प्रॉम को हम लोग इरेज कर सकते हैं पर्टिकुलर एक अल्ट्रावायलेट सिग्नल्स को उसको प्रोवाइड करा के, ठीक है। तो इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? By option B, that means by using special ultraviolet rays हम लोग ई प्रॉम को रीप्रोग्राम कर सकते हैं अगर हम लोग particular special type of ultraviolet rays उसके ऊपर स्प्रेड करें तो, ठीक है। मैं आपको इस इमेज में दिखा देता हूँ, ठीक है। ये हो गया हमारा ई प्रॉम, ये जनरली आईसी हो गया। आईसी का फुल फुल फॉर्म क्या है? Integrated circuit. आप इस यहाँ पे आप देख सकते हो कि यहाँ पे एक ट्रांसपेरेंट सा पोर्शन है, ठीक है। That means अगर आप यहाँ पे अल्ट्रावायलेट लाइट इसको स्प्रेड अप करते हो तो इसमें जो रोम में रीड ओनली मेमोरी में जो प्रोग्राम है इसके अंदर हमने इंस्टॉल किया हुआ, आप इसको इरेज कर सकते हो, आप इसको फिर से रीप्रोग्राम कर सकते हो। That means हम लोग इलेक्ट्रिकली प्रोग्रामेबल, that means हम लोग erasable programmable read only memory, erasable programmable read only memory को हम लोग रीप्रोग्राम कर सकते हैं by using special type of ultraviolet rays, ठीक है। आप यहाँ पे प्रैक्टिकली इसको देख सकते हो सो that आपको मन में क्लियर आइडिया आ जाए। देखते हैं हमारा next question which is question number five. Which type of following, which of the following command is used to center align the text? हमारा जो टेक्स्ट है, ठीक है, आपने अगर एक वर्ड ओपन कर लिया या फिर पावर पॉइंट ओपन कर लिया तो आप यहाँ से टेक्स्ट लिखना शुरू करते हो, ठीक है, ओके। तो सबसे पहले हमारा हमारा जो ये रहता है, ओके, यहाँ पे मैं दिखा देता हूँ, ओके, आप यहाँ से शुरुआत करते हो तो हमारा जो इंडेक्सिंग रहता है इसका या फिर हमारा जो अलाइनमेंट रहता है वो रहता है हमारा लेफ्ट अलाइन, ओके। अगर आपको इसको सेंटर लाइन करना है, that means इसको कंप्लीटली शिफ्ट करना है सेंटर से, ठीक है, that means आप जो भी टेक्स्ट लिखोगे वो इस तरीके से आएगा सेंटर लाइन। तो आप उसमें से कौन सा कमांड यूज़ करते हो ये हमें क्वेश्चन में पूछा है। तो हम लोग इसमें से कंट्रोल प्लस ई कमांड ये यूज़ करते हैं, करेक्ट। ऑप्शन सी इसका करेक्ट आंसर है। कंट्रोल जेड जी जो है वो अंडो करने के लिए यूज़ होता है। और अगर आपको कंट्रोल प्लस वाई पूछा जाए तो आपको रीडो करते हो, that means अगर आपने कुछ मिस्टेक की है और उसको इरेज करना है, एक स्टेप बैक आना है तो आपको उसको कंट्रोल जेड प्रेस करते हो। अगर आपको उसमें आगे जाना है तो आप उसको रीडो करना चाहते हो, ठीक है, रीडो करना चाहते हो तो आप उसमें कंट्रोल प्लस वाई प्रेस करते हो, ठीक है। कंट्रोल ए हम लोग कमांड किसके लिए यूज़ करते हैं? सिलेक्ट ऑल, ठीक है, ध्यान में रखिएगा। कंट्रोल ई हम लोग सेंटर लाइन के लिए यूज़ करते हैं और कंट्रोल एफ हम लोग अगर एक पर्टिकुलर हमारा जो वर्ड है या फिर अपने जो स्प्रेडशीट है या फिर कोई भी आपका एम एस वर्ड का एप्लीकेशन हो तो कंट्रोल एफ हम लोग जनरली फाइंड करने के लिए यूज़ करते हैं। जैसे इसमें कुछ सेंटेंस लिखा है, अगर यहाँ पे हमने इस स्लाइड में अगर आपको कमांड फाइंड करना है, ठीक है, तो अपने नंबर ऑफ यहाँ पे लाइंस है बट आपको यहाँ पे कमांड वर्ड ढूंढना है तो आप क्या करोगे, control plus F shortcut press करोगे और यहाँ पे कमांड टाइप करोगे तो आपको पर्टिकुलर इस सेंटेंस में कहाँ कहाँ कमांड लिखा है तो वो हाईलाइट होकर आ जाएगा, ठीक है। इसी का फुल फॉर्म था, that means इसी का जो शॉर्टकट की था that means centre line का वो था कंट्रोल ई और इसका कंट्रोल एफ का that means control find करने के लिए, ठीक है, एक पर्टिकुलर कंटेंट या फिर पर्टिकुलर आपका वर्ड। ओके, तो I hope आपका ये क्वेश्चन समझ में आएगा। देखते हैं हमारा next question which is question number six.
Dash is a content distribution protocol which enables efficient program efficient software distribution and peer-to-peer sharing of a very large file by enabling users to serve as a home network redistribution points. ठीक है, तो हमारा एक कौन सा ऐसा इसमें से सॉफ्टवेयर है सो that हम लोग एक particular peer to peer sharing करके हमारा जो कंटेंट है उसको डिस्ट्रीब्यूट कर सकते हैं, उसको हम लोग कहते हैं बिट टोरेंट। ठीक है, ये अभी फ़िलहाल बैन है इंडिया में। ठीक है, उसमें क्या होता था कि हमारे जो पीयर्स रहते जो इंडिविजुअल है, ठीक है, वो हमारा खुद का एक नेटवर्क प्रोड्यूस करके एक फाइल शेयरिंग करके जो हमारे इंडिविजुअल पीयर्स है वो आपके फाइल को मदद करते थे रीडिस्ट्रीब्यूट करने के लिए, शेयर करने के लिए। यही हमें यहाँ पे क्वेश्चन में लिखा गया है। That means bit torrent is a content distribution protocol. Protocol that means एक रूल है जिस एनेबल करते हैं हमारा एक हमारा सॉफ्टवेयर डिस्ट्रीब्यूशन और peer to peer sharing of large file. Gigabytes में आपका अगर आपका एक नॉर्मल एक फाइल है या फिर मूवी है, जनरली ये पायरेसी होती थी उससे, ठीक है, बिट टोरेंट से, इसीलिए इसको बैन कर दिया गया। टोरेंट से हम लोग जो भी डाउनलोड करते थे तो उसमें क्या होता था, जो हमारे हमने एक पर्टिकुलर फाइल डाउनलोड कर ली वो आपका री अपलोड होती थी, ठीक है, that means हम लोग उसके लिए पीयर बनते थे और हम लोग रीडिस्ट्रीब्यूट करते थे लार्ज नंबर ऑफ फाइल्स को। That means जो हमारे यूजर्स है, that means particular users है, वो हमारा as a network redistribution point बनते थे, ठीक है। तो that means इसका करेक्ट आंसर था option B. Will see the next question which is question number 7. EULA is a legal agreement between software producer and user. EULA का फुल फॉर्म क्या है? EULA का फुल फॉर्म क्या होगा? End user license agreement. That means end user license agreement ही इसका फुल फॉर्म है। ऑप्शन डी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। देखते हैं हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन जो कि क्वेश्चन नंबर है 8। TFT stands for, TFT stands for, ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, दो बार एग्जामिनेशन में पूछा गया, ठीक है, 2 टाइम्स, ध्यान में रखिएगा। TFT का फुल फॉर्म होता है थिन फिल्म ट्रांजिस्टर, ठीक है, thin film transistor, T that means thin film transistor. इसका एक टेक्नोलॉजी रहता है जो आपके डिस्प्लेज में यूज होता है, आप यहाँ पे देख सकते हो। इसमें पोलराइजर से लेके आपका जो बैकलाइट रहता है, इसमें ग्लास सबस्ट्रेट TFT screenings रहते हैं यहाँ पे, और सो that आपके जो स्क्रीन है उसको आपको ऊपर कलर एक प्रोड्यूस हो सके। देखिए जैसे ब्लू है, ग्रीन, आर, ठीक है, इस तरीके से आपको पिक्सल्स बना के आपको इस, इस तरीके से इमेज बनती है। ये एक छोटा सा एक पार्ट हो गया इसका, ठीक है। एक अगर आपको पिक्सल को एक्सपांड करते हैं तो आपको इसमें कुछ इस तरीके से स्ट्रक्चर मिलेगा TFT screen का। ये हमारे पुराने ज़माने अभी भी करंटली यूज़ होती है काफ़ी बार, ठीक है। हमारे जो ओल्डर 2000 से लेके 2005, 7, 8, 9, 10 तक जो हमारे TFT screens आते थे तो वो जनरली TFT screens ही होते थे, जिसका फुल फॉर्म है थिन फिल्म ट्रांजिस्टर्स। अभी LCD, OLED displays भी आ जाते हैं, सुपर एमोलेड डिस्प्लेज भी आपको मार्केट में देखने को मिलते हैं, ठीक है। बट इसका फुल फॉर्म क्या था? LCD का भी फुल फॉर्म आपको पूछा जा सकता है जो कि है लिक्विड क्रिस्टल डिस्प्ले, ध्यान रखिएगा। TFT का फुल फॉर्म है thin film transistors. Okay, we'll see the next question which is question number 9.
Dash are the systems program which are responsible for the proper functioning of a device. हमारे कौन से सिस्टम प्रोग्राम है, अगर हम लोग हमारे कंप्यूटर में डिवाइसेस कनेक्ट करते हैं उसको हमारा प्रोग्राम है या फिर हमारा ओएस है उसको सपोर्ट करता है, वो एक प्रॉपर फंक्शनिंग करने के लिए उसको मदद करता है। तो डिवाइस ड्राइवर्स है, लैंग्वेज ट्रांसलेटर है, सिस्टम यूटिलिटीज़ या फिर ऑपरेटिंग सिस्टम। ऑपरेटिंग सिस्टम देखो मेनली तो एक चाहिए रहता है हमारे मेन ऑपरेटिंग, हमारे जो ओएस के सॉफ्टवेयर को हमारे फंक्शन करने के लिए, ठीक है। उसी के साथ हमारे पास उसके डिवाइस ड्राइवर्स भी ज़रूरी रहते हैं, ठीक है। जैसे मान लो आपने एक प्रिंटर कनेक्ट कर दिया इसमें, ठीक है, आपने इसमें प्रिंटर कनेक्ट किया, प्रिंटर के इसको कॉम्पेटेबिलिटी रह सकती है एक ओएस के साथ में। जैसे अगर आपने विंडोज़ 10 इसमें इंस्टॉल किया, विंडोज़ 7 इंस्टॉल किया, तो उसमें इसको डिटेक्ट करने के लिए इसके जो कॉम्पेटेबल ड्राइवर्स है, सो दैट ये कैसे फंक्शन कर सके, इसकी आपके पास पहले ड्राइवर्स भी आती थी जो जो आप इंस्टॉल करते थे कंप्यूटर्स में, सो दैट ये समझ सके कि जो हमारा कंप्यूटर इसमें प्रिंटर हमने इसमें कनेक्ट किया है वो आपका पर्टिकुलर कैसे फंक्शन करे एक पर्टिकुलर कमांड को, वही हमें रिस्पॉन्सिबल है। दैट मीन्स हमारे डिवाइस ड्राइवर्स जो है हम लोग पहले इसमें इंस्टॉल करते थे सो दैट हमारा ये प्रिंटर अच्छे से वर्क कर सके at their optimum position. Okay, तो दैट मीन्स इसका करेक्ट आंसर है option A. Will see the next question, which is question number 10। Microphone used in a computer computer senses the which signal. जो हम लोग माइक्रोफोन यूज़ करते हैं कंप्यूटर में, वो हमारा क्या सिग्नल, कौन से सिग्नल्स को सेंस करता है और उसको कन्वर्ट करता है ऑडियो सिग्नल्स में। तो वो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स सेंस नहीं करते, ध्यान में रखिएगा। वो सिंपली साउंड वाइब्रेशंस जो होते हैं, जैसे हम लोग बात करते हैं, जैसे हम अभी बात कर रहे हैं, ठीक है, तो हमारे जो साउंड वाइब्रेशंस है, ठीक है, वो सेंस करता है एक ट्रांसड्यूसर। उसमें इलेक्ट्रेट इलेक्ट्रेट कंडेंसर यूज़ होता है, ठीक है, इलेक्ट्रिक कंडेंसर यूज़ होता है इसमें, जो कि हमारे माइक्रोफोन में यूज़ होता है और वो हमारा साउंड वाइब्रेशंस को सेंस करता है, ध्यान में रखिएगा। Will see the next question which is question number 11। ENIAC stands for, ENIAC का फुल फॉर्म हमें यहाँ पे पूछा गया है। It is a electronic numerical integrator and calculator. Option D इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। देखते हैं हमारा next question, question number 12। Which of the following language is the closest to the machine code. ठीक है, हमारी मशीन कोड से सबसे क्लोजेस्ट लैंग्वेज कौन सी है, तो वो है हमारी असेंबलर। ओके, ऑप्शन सी इसका करेक्ट आंसर। देखिए आपको मैं नोट बता रहा हूँ, व्हाट इज कंपाइलर। कंपाइलर क्या करता है, एक हमारी हाई लेवल लैंग्वेज जैसे सी होगी, सी प्लस प्लस होगी, उसको हमारे मशीन लैंग्वेज में कन्वर्ट करता है, ठीक है, एक ही साथ, एक ही वन गो में। This is a full program at once. और दैट में कंपाइलर हम लोग दैट मीन्स क्या करता है, कंपाइल करता है, विच इज़ कम्प्लीटली एक complete program at a once हमारा ये कन्वर्ट करता है high level language to machine level language में। ओके, इंटरप्रेटर क्या करता है, it also converts high level language into machine language but one line at a time. Okay, That means हमारा जो इंटरप्रेटर क्या करता है, वन बाय वन हमारी हाई लेवल लैंग्वेज को मशीन लेवल लैंग्वेज में कन्वर्ट करता है। ओके, और इंटरप्रेटर में ऑब्जेक्ट कोड जनरेट नहीं होता है। ओके, कंपाइलर में ऑब्जेक्ट कोड ये जनरेट होता है। ये इसका डिफरेंस है कंपाइलर और इंटरप्रेटर में। असेंबलर हमारा क्या करता है, ये हमारा कन्वर्ट करते हैं assembly language into machine level language. That means ये जो असेंबलर है हमारा ये क्लोजेस्ट है, that means सबसे पास है मशीन के। ओके, जो कि हमारा सिर्फ दो ही लैंग्वेज समझती है, जीरो या फिर वन। ठीक है, एक तो वो ऑन होगा या फिर वो ऑफ होगा। सो, बढ़ते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर, which is question number thirteen. A dash is a device that connects dissimilar networks. दो डिसिमिलर नेटवर्क्स को कनेक्ट करने के लिए हम लोग गेटवे यूज़ करते हैं, रिपीटर यूज़ करते हैं, राउटर यूज़ करते हैं, या फिर स्विच यूज़ करते हैं। ध्यान में रखिएगा, we use a gateway to connect the two dissimilar networks. Okay, option A इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। देखिए रिपीटर उसमें क्या करता है, रिपीटर क्या करता है, एक एम्पलीफाई करता है हमारे वाईफाई सिग्नल्स को। जो हमारे, अगर हम लोग वाईफाई रिपीटर यूज़ करते हैं तो आपने देखा होगा कि आपके पास एक बड़ा सा हॉल है या फिर बड़ा सा आपका बेंगलोर है, ठीक है, कि यहाँ पे पर्टिकुलर आपने वाईफाई कनेक्ट किया, ठीक है, अगर आपको इस रूम में नेटवर्क का लो आता है, एक फार फारदेस्ट रूम में आप, आपको इसका नेटवर्क लो आता है, ठीक है, तो आप यहाँ पे क्या करोगे कि एक पर्टिकुलर प्लेस पे आप यहाँ पे एक फिर से वाईफाई रिपीटर लगा दोगे। वो क्या करेगा, इस एम्पलीफ इस वाईफाई सिग्नल्स को एम्पलीफाई करेगा और आपको हेल्प करेगा काफ़ी अच्छे से सिग्नल को बूस्ट करने के लिए, रिसीव करने के लिए, सो that आप उसको प्रॉपरली कनेक्ट कर सको, ठीक है। यही होता है रिपीटर का फंक्शन। राउटर क्या करता है हमारा, It is a device that works like a bridge but can handle a different protocol is known as a router. It is used to separate different segments in the network to improve the performance and the reliability. Router हमारा क्या करता है, एक ऐसा ब्रिज वर्क करके वर्क करता है, एक डिफरेंट डिफरेंट प्रोटोकॉल से उसको हैंडल करता है और हमें इंटरनेट सर्विस प्रोवाइड कराता है, ठीक है। स्विच क्या करता है, स्विच क्या करता है, switch it is use it is a device that use to segment network into different sub network. एक नेटवर्क को, पर्टिकुलर नेटवर्क को डिफरेंट सब नेटवर्क्स में कन्वर्ट करने के लिए, डिफरेंट सेगमेंट्स में कन्वर्ट करने के लिए हम लोग स्विच यूज़ करते हैं। ओके, तो आई आपके बाकी के भी ऑप्शंस इसमें से समझ में आए होंगे। सो देखते हैं हमारा next question, which is question number fourteen. Dash are the values pass to the function using which the function carries out some work. ठीक है, फंक्शंस है, आर्ग्यूमेंट है, एब्सोल्यूट रेफरेंसिंग या फिर मिक्स्ड रेफरेंसिंग है। देखिए इसी टाइप के क्वेश्चंस आपको एग्जामिनेशन को देखने को मिलेंगे, जिस टाइप की अभी कंपटीशन चल रही है। ध्यान में रखिएगा, आपको काफ़ी इजी से क्वेश्चंस आपको अभी एग्जामिनेशन में देखने को नहीं मिलते। पर अगर आप फिर भी चाहते हो कि मैं आपके लिए सिर्फ थ्योरी के सेशंस लेके आऊँ कि सो that आपको कंप्लीटली Computer Awareness का थ्योरी हो जाए, कंप्लीट हो सके उसमें से, तो आप मुझे प्लीज़ कमेंट बॉक्स में कमेंट करिएगा, ठीक है। आपका फीडबैक को ध्यान में रखते हुए मैं सेशंस वो प्रोवाइड करा दूंगा, उसकी आप चिंता ना करें। फिलहाल हम लोग अभी क्वेश्चन को देखते हैं। Dash are the values pass to the function using which functions carried out some work. अगर हमारा फंक्शन कुछ वर्क कर रहा होगा तो हम लोग उसको आर्गुमेंट्स प्रोवाइड करते हैं, ठीक है, सो that एक पर्टिकुलर फंक्शन उसको परफॉर्म कर सके। ये होता है मेनली एक्सेल में, ठीक है। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन बी, ध्यान में रखिएगा। देखते हैं हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन, कुछ is question number fifteen. Dash is a method for of flooding the internet with the copies of same messages.
ये काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, अभी आजकल के ज़माने में ये काफ़ी आपको देखने को मिलता है। उसको हम लोग कहते हैं स्पैमिंग। स्पैमिंग करना that means एक नंबर ऑफ मैसेज है उसको रिपीट करना कंटिन्यूस टाइम्स पे। उससे क्या होता है, हमारा जो नेटवर्क है वो जामिंग हो जाता है, बिजी हो जाता है, सर्वर बिजी हो जाता है, उसी को हम लोग कहते हैं spamming. It is a method of flooding the internet with the copies of the same message. इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है, दैट इज ऑप्शन बी इसका करेक्ट आंसर है। देखते हैं हमारा next question. Which software is used to record the action of recording the keys struck on the keyboard, typically covertly, so that a person using the keyboard is unaware that their actions are being monitored? देखिए ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, मैं आपको समझा देता हूँ, ठीक है। अगर आप एक मान लो आपके कोई कंप्यूटर पे काम कर रहे हो जो कि आपको अननोन है, ठीक है, उसमें आप कीबोर्ड से टाइप कर रहे हो, ठीक है, हो क्या रहा है आपको वो पता नहीं कि उसके अंदर कुछ प्रोग्राम इंसर्टेड है नहीं है। देखिए इस बात को आपको आपको पर्सनल लेवल पे भी ध्यान में रखना चाहिए कि आप कभी-कभी पर्सनल साइबर, साइबर कैफेज में जाते हो या फिर कहीं किसी का, किसी अननोन व्यक्ति का अगर आप पीसी यूज़ कर रहे होंगे तो उस टाइम पे हमारे आपके पासवर्ड्स एंटर करने के लिए आपको ध्यान से रखना होगा, ठीक है। इसीलिए आपको कभी भी आप देखते हो ऑन स्क्रीन कीबोर्ड आपको देखने को मिलता है, सो that आप स्क्रीन पे ही आप टाइप करके टच कर से या फिर क्लिक करके आप इसको टाइप कर सको। तो आप ध्यान में रखिएगा आपको खुद को इस तरीके से प्रोटेक्ट करना है कि आप इसमें से जो पासवर्ड टाइप करते हैं तो आप कीबोर्ड से ना टाइप करते हुए आप ऑन स्क्रीन कीबोर्ड से टाइप करें, सो that आपका सिक्योरिटी मेंटेन रह सके। उसी को हम लोग कहते हैं की लॉगर। की लॉगर क्या करता है, बेसिकली एक फंक्शन होता है, ठीक है। जैसे मैंने अभी यहाँ पे टाइप किया person, okay, P A R S O N, या फिर अगर हमने यहाँ पे टाइप किया पासवर्ड, हमने यहाँ पे कीबोर्ड से की प्रेस किया, बट होता क्या अगर आपके कंप्यूटर के अंदर एक की लॉगर सॉफ्टवेयर अगर आपने इंस्टॉल किया करिए आपने, that means वो जो पर्टिकुलर पर्सन ने, तो वो क्या करेगा आपके जाने के बाद जो आपने पासवर्ड एंटर किया वो की लॉगर सॉफ्टवेयर ओपन करेगा और उसने आपने जितने भी की स्ट्रोक्स दिए होंगे, that means आपने ऐसा लिखा A B C D one two three four five, तो वो आप इसको रीड कर पाएंगे एज अ टेक्स्ट फाइल में। इसी को सॉफ्टवेयर को हम लोग कहते हैं की लॉगर, ठीक है। तो ध्यान में रखिएगा इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी। और ये काफ़ी इंपॉर्टेंट चीज़ है आजकल को प्राइवेसी को आपको मेंटेन करने के लिए, आपकी सिक्योरिटी को मेंटेन करने के लिए। इसलिए आप कभी भी इंटरनेट बैंकिंग अगर आप किसी अनऑथराइज्ड कंप्यूटर से, ध्यान में रखिएगा अनऑथराइज्ड क्यों कह रहे हैं, अगर आपको जान पहचान में नहीं है वो कंप्यूटर, तो आप हमेशा आपकी स्क्रीन से जो भी आपका पासवर्ड एंटर करना है ऑन स्क्रीन कीबोर्ड से ही एंटर करें, सो that वो की लॉगर को बाईपास कर सके। की लॉगर क्या करता है बेसिकली, आजकल वो हार्डवेयर की लॉगर भी आते हैं जो आपके कीबोर्ड में जो भी की प्रेस होती है उसका लॉगिंग करके रखता है, उसको लिख के रखता है। That means आपने अगर एक पर्टिकुलर सीक्वेंस में पासवर्ड एंटर किया जैसे कि वन टू थ्री फोर, ठीक है, तो वो वन टू थ्री फोर उसको टेक्स्ट फॉर्म में दिखाएगा कि ये कीज इसमें प्रेस हो चुकी थी, ठीक है। तो I hope आपको इसका क्वेश्चन का आंसर समझ में आएगा। इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन बी।
सो देखते हैं हमारा next question, question number 17। The refresh rate of a monitor is measured in. Refresh rate हम लोग बाइट्स में मेजर करते हैं, सेकंड्स में, हर्ट्ज में या फिर नन ऑफ दिस। तो रिफ्रेश रेट हम लोग हर्ट्ज में मेजर करते हैं, ध्यान में रखिएगा। ऑप्शन सी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। देखिए ये हमारी स्क्रीन है, ठीक है। अब अभी आप यहाँ पे देख सकते हो, मैं आपको काफ़ी डिटेल में और छोटी से छोटी चीज़ें समझा रहा हूँ कि सो that आप उसको ध्यान से समझ सको। होता क्या है, अगर हमारा 4 हर्ट्ज़ का स्क्रीन का रिफ्रेश रेट है, ठीक है, जनरली हमारे जो गेमिंग मॉनिटर्स रहता है उसमें ये चीज़ काफ़ी यूज़फुल रहती है, ठीक है, सो दैट हम लोग कुछ विदाउट लैग हो गए, विदाउट लैग हुए हम लोग स्क्रीन को देख सकें। अभी आप आपको उसमें इमेज में देख सकते हो, यहाँ पे हमारा 4 हर्ट्ज़ का, ठीक है, अभी आप देख सकते हो कि जो पॉइंट जा रहा है, ठीक है, एक एलिमेंट जा रहा है, ठीक है, एक पर्टिकुलर स्टेप्स में जा रहा है। अभी आप देख सकते हो कि इसके स्टेप्स में आ रहा है। अगर हमने हमारा जो रिफ्रेश रेट है बढ़ा दिया, that means four kilo four hertz से ट्वेल्व हर्ट्ज पे कर दिया, तो हाँ आप स्मूथ ट्रांजिशन देख पा रहे होगे। ये जो बबल जंप अप कर रहा है, ठीक है, आप इससे और इससे कंपेयर करके देखिए, ठीक है, थोड़े टाइम के लिए आपको खुद को समझ में आ जाएगा, ठीक है। इसके स्टेप्स ज़्यादा बढ़ गए, इसका रिफ्रेश रेट ज़्यादा है पर सेकंड्स में, ठीक है, ओके। और नेक्स्ट यहाँ पे आपको देख रहा है 12 हर्ट्स अगर डबल हमने रिफ्रेश रेट कर दिया तो जो ट्रांजिशन हो रहा है इस एलिमेंट का, अगर ये मान लो बॉल है यहाँ से मूव हो रहा है, तो आप देख रहे हो कि कितना स्मूथली ये ट्रांजिट हो रहा है। इसी को हम लोग कहते हैं रिफ्रेश रेट, ओके। 4 हर्ट्ज अगर और twenty four kilo, twenty four hertz में अगर आप देख रहे हो तो यहाँ पे आप स्टेप्स में दिख रहा है, ठीक है, अटक अटक के दिख रहा है, और यहीं पे आपको स्मूथली यहाँ पे दिख रहा है, ठीक है, इसी तरीके से, करेक्ट। तो ये हो गया हमारा रिफ्रेश रेट और ये हम लोग हर्ट्ज में मेजर करते हैं। जनरली हमारी जो स्क्रीन है उसका 60 हर्ट्ज 50 हर्ट्ज का जो ये रहता है वो रिफ्रेश रेट रहता है, बट गेमिंग मॉनिटर्स में या फिर अगर हायर रिफ्रेश रेट मॉनिटर्स में जाते हो तो अप टू 300 किलो हर्ट्ज तक भी आपको रिफ्रेश रेट मिल सकता है, ठीक है, ध्यान में रखिएगा। दैट मीन्स अप टू आपको 300 हर्ट्ज तक ही, किलो हर्ट्ज नहीं, three hundred, 300 हर्ट्ज तक भी आपको उसका रिफ्रेश रेट मिल सकता है। जिससे आप इसमें देख सकते हो, अगर आप 24 हर्ट्ज पे इस टाइप का स्क्रीन रेजोल्यूशन देख सकते हो या फिर स्क्रीन का ट्रांजिशन देख रहे हो तो आपका जो 300 हर्ट्ज तक का रेजोल्यूशन रहेगा, जो ट्रांजिशन रहेगा वो काफ़ी स्मूथ रहेगा। आपको जो इमेज ट्रांस ट्रांजिट होंगे, ठीक है, फ्रॉम वन से फ्रेम टू अनदर फ्रेम, तो वो काफ़ी स्मूथली होगी। इसी का मीनिंग है रिफ्रेश रेट, ओके। और ये हर्ट्ज में हम लोग मेजर करते हैं डिस्प्लेज में, मॉनिटर्स में, ठीक है। तो हम लोग देखते हैं हमारा next question, which is question number 18। Which metal is commonly used in a heat sink. Heat sink में हम लोग कॉपर, एल्यूमिनियम या फिर आयरन यूज़ करते हैं। तो हम लोग हीट सिंक बेसिकली क्या होता है, आपका जो प्रोसेसर रहता है सिलिकॉन से बना हुआ, ठीक है, ये इंटेल का मान लो एक प्रोसेसर है, तो यहाँ पे एक पर्टिकुलर इतना हीट जनरेट होता है कि हमको इसको एक्सट्रैक्ट करना पड़ता है, हीट को एब्सॉर्ब करना पड़ता है और इसको कूल डाउन करना पड़ता है, सो दैट हम लोग हीट डिसिपेशन कर सके प्रॉपरली और इस प्रोसेसर को कूल कर सके। उसी के लिए हम लोग हीट सिंक्स का इस्तेमाल करते हैं। हीट सिंक्स बेसिकली किस तरीके से, कौन से कौन से मेटल से बनता है, वो हम लोग कॉपर और एल्यूमिनियम इसमें से यूज़ करते हैं, क्योंकि ये बेटर कंडक्टर ऑफ हीट है, ठीक है। इसमें से काफ़ी अच्छे तरीके से हीट हमारी ट्रांसमिट होती है, हीट हमारा कैरी आउट होता है, ठीक है। तो इसलिए इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा option C, which is both copper and aluminium. यहाँ पे आप कॉपर ट्यूब्स और एल्यूमिनियम के थिन फ्रेम्स देख सकते होंगे, ठीक है। दैट मीन्स ये अगर आपका यहाँ पे हीट पैड है, ठीक है, और यहाँ पे आपका प्रोसेसर है। तो ये क्या करता है जनरली हीट सिंक क्या करते हैं, इसमें से जो हीट जनरेट होती है, ठीक है, ऑपरेशन के टाइम पे, तो ये कैरी आउट करता है इस फिन्स में, ठीक है। और ये थिन फ्लैट फ्लैट पैरेलल यहाँ पे एल्यूमिनियम की प्लेट्स है, इसमें से हीट डिसिपेट होती है, ये एज अ वर्क करता है कंडेंसर, सो दैट आपका जो प्रोसेसर की हीट है इसको एक्सट्रैक्ट कर सके एटमॉस्फेयर में और इसको कूल डाउन कर सके। और इसमें से हम लोग कॉपर ट्यूबिंग भी यूज़ करते हैं, ठीक है। तो ये इंपॉर्टेंट फंक्शन है हीट सिंक का, काफ़ी मेजर रोल प्ले करता है आपके फंक्शनिंग और वर्किंग, प्रॉपर वर्किंग के लिए आपके प्रोसेसर के लिए, ठीक है। इंपॉर्टेंट है ये चीज़, ध्यान में रखिएगा, ठीक है। देखते हैं हमारा next question which is question number 19। Dash is the collection of one or more files that collects flaws in the performance, reliability और security of a specific software product. हमारा क्या ऐसा चीज़ है कि जो एक हमारा पर्टिकुलर सॉफ्टवेयर को परफॉर्मेंस इंप्रूवमेंट करने के लिए, उसकी रिलायबिलिटी बढ़ाने के लिए या फिर सिक्योरिटी बढ़ाने के लिए पर्टिकुलर स्पेसिफिक सॉफ्टवेयर आता है, उसको हम लोग कहते हैं सॉफ्टवेयर पैचिंग, ठीक है। आपने देखा होगा कि अगर आपके गूगल प्ले स्टोर्स में अगर कोई अपडेट आता है या फिर अगर आप एक सॉफ्टवेयर अपडेट होता है तो बेसिकली क्या होता है कि ये कोई कंप्लीट सॉफ्टवेयर हमको फिर से डाउनलोड नहीं करना पड़ता है, ध्यान में रखिएगा, हमको सिर्फ उसका सॉफ्टवेयर पैच डाउनलोड करना पड़ता है, एक particular portion of software, that means वो कुछ फिक्स कर सके जो हमारे कुछ इश्यूज होंगे प्रीवियस वर्जन्स में, तो उसको हम लोग कहते हैं सॉफ्टवेयर पैच, ओके। तो इसका करेक्ट आंसर था ऑप्शन सी। देखते हैं हमारा next question which is question number 20। In the laser printers, the printer printing is achieved by deflecting laser, laser beam on the dash surface of the drum. तो हमारा जो लेज़र प्रिंटर्स में हम हम जो प्रिंटिंग करते हैं तो हमारे जो लेज़र बीम है हम लोग डिफ्लेक्ट करते हैं photo sensitive surface of the drum पे, ठीक है, ऑप्शन सी है। यहाँ पे आप इमेज में देख सकते हो ये हमारा लेज़र प्रिंटिंग का वर्किंग मैकेनिज्म है। यहाँ से लेज़र स्कैनिंग यूनिट से हम लोग मिरर से एक पर्टिकुलर पर्टिकुलर एंगल पे ये जो लेजर बीम्स है वो हम लोग डिफ्लेक्ट करते हैं photo sense photo receptor drum पे, ओके। और यहाँ पे आपका जो टोनर है इसमें जो हम लोग ब्लैक पाउडर यूज़ करते हैं फॉर प्रिंटिंग के लिए, इसमें से डायरेक्ट होता है और यहाँ से आपको प्रिंटिंग एक पेज मिलता है, ठीक है। यही हमारा लेज़र प्रिंटर में वर्क होता है, ठीक है। तो जो लेज़र बीम डिफ्लेक्ट होता है तो वो होता है फोटो सेंसिटिव, दैट मीन्स ये लेज़र पे सेंसिटिव ये ड्रम है आपका, ठीक है। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन सी, ओके। तो आई होप आपको ये क्वेश्चन सारे समझ में आए होंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट सेशन के लिए हमको क्वेश्चन छोड़ के जा रहा हूँ। क्वेश्चन है in OCR processing when a character is recognized it is converted into dash code. इसका करेक्ट आंसर आपको हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करना है। आई होप, आशा करता हूँ कि आपको हमारा सेशन समझ में आएगा। आपको हमारा टेलीग्राम चैनल COACHIFY- ऑफिशियल को ज्वाइन करना है और आपको प्रीवियस सारे सेशन Super MCQ के देखने हैं और इस सेशन को आपके फ्रेंड के साथ में शेयर करना है। So for the next time guys, guys I will see you and have a nice day.